नमस्कार बच्चों, आपका हमारी UVR Classes में स्वागत है। हम लोग क्लास टेंथ साइंस के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। क्लास टेंथ साइंस 2024 के ये बोर्ड का एग्ज़ाम है, उस बोर्ड के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से एक क्विक रिवीजन के बारे में देखेंगे, थोड़ा क्रैश कोर्स के बारे में देखेंगे, क्योंकि लोग syllabus को तो कवर कर चुके हैं, थोड़ा हम लोग syllabus को हल्का हल्का टच करते हुए उस syllabus से जितने रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं उन क्वेश्चन को तथा जो अनसॉल्व हमारे प्रीवियस ईयर के 10 साल पुराने तक क्वेश्चन है उस क्वेश्चन को टच करते हुए, उस क्वेश्चन को अच्छे से रिवाइज करते हुए हम आगे की तैयारी करते हैं। तो हम शुरू करते हैं साइंस विज्ञान, विज्ञान कक्षा 10 के बारे में। इस विज्ञान में, अ, 70 नंबर के क्वेश्चन आते हैं, 70 नंबर, टोटल 70 नंबर, और ये 70 नंबर तीन पार्ट्स में डिवाइड हो रहा है। तीन पार्ट्स में एक हमारा फिजिक्स का पार्ट है, एक हमारा chemistry का पार्ट है, एक हमारा बायो का पार्ट है। यानी एक भौतिक विज्ञान का है, एक रसायन का है और एक जीव विज्ञान के पार्ट हैं। इस भौतिक विज्ञान से, इस भौतिक विज्ञान से लगभग 25 नंबर के सवाल आते हैं और इस रसायन विज्ञान से ये 20 नंबर के सवाल आते हैं और ये बायो से हमारा 25 नंबर का सवाल आता है। और इस 25, 20 और 25 में इसमें अप्रॉक्स 7 नंबर के बहुविकल्पी क्वेश्चन देखे जाते हैं, इसमें 6 नंबर के बहुविकल्पी क्वेश्चन देखे जाते हैं और इसमें 7 नंबर के बहुविकल्पी क्वेश्चन देखे जाते हैं। यानी टोटल कुल हमारा मिलाकर के ये 20 नंबर के एमसीक्यू बहुविकल्पी क्वेश्चन मिलते हैं और 50 नंबर के हमारे लिखित थियोरेटिकल पार्ट्स वाले क्वेश्चन मिलते हैं। तो इसलिए थोड़ा सा इस टॉपिक को अच्छे से, यानी फिजिक्स, chemistry, बायो तीनों टॉपिक को अच्छे से हम लोग कवर करेंगे। इस अच्छे से कवर में सबसे ज़रूरी है कि अगर हम इसके थियरी पार्ट को अच्छे से देखते हैं तो थियरी पार्ट को अच्छे से देखेंगे तो वहाँ से हमारा एमसीक्यू वाला कॉन्सेप्ट ऑटोमेटिक क्लियर होगा और एमसीक्यू क्लियर होने से हम लिखित वाला भी कुछ चीज़ें बिना रटे हुए अपने मन से भी लिख सकते हैं। तो आते हैं हम टॉपिक पे। हम शुरू करेंगे chemistry वाला पार्ट और बायो वाले पार्ट को राहुल सर पढ़ाएँगे, ये अगली वीडियो में मिल जाएगा बायो वाला पार्ट। तो यहाँ से शुरू करते हैं chemistry, जिसे रसायन विज्ञान कहते हैं। हमारे इस syllabus में, कक्षा 10 के इस syllabus में, इस रसायन विज्ञान में कुल मिलाकर के 5 चैप्टर है जो कि हमें पढ़ने हैं। इसमें सबसे पहले है हमारा chemical reaction, chemical reaction and equation, जिसको हिंदी में हम कहते हैं रासा-, रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण।
दूसरा चैप्टर हमारा है acid base chemistry, acid base salt and salt, इसे हम कहते हैं अम्ल क्षार एवं लवण। बात आती है अगले चैप्टर की। अगला chapter metal and non metals, metal and non metals, ये है धातु एवं अधातु के बारे में, धातु एवं अधातु के बारे में। और हमारा लास्ट चैप्टर है, लास्ट चैप्टर है कार्बन कंपाउंड, कार्बन कंपाउंड जिसे हिंदी में कार्बनिक यौगिक कहते हैं, कार्बनिक यौगिक। इतने चैप्टर को हमें देखना है। इन सभी, इन सभी चैप्टर में ये 20 नंबर का सवाल था, इसमें से 20 नंबर के क्वेश्चन आते हैं, यानी एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया। टोटल सभी चैप्टर से पाँच पाँच मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पाँच मार्क्स के इससे हो गए, पाँच इधर से हो गया, पाँच इधर से हो गया और पाँच इधर से हो गया। यहाँ से थोड़ा सा इन सभी चैप्टर के बारे में थोड़ा सा एक नॉर्मल overview देते हैं। जैसे हम केमिकल रिएक्शन के बारे में पढ़ते हैं, केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, जिसे हम रासायनिक अभिक्रिया और रासायनिक समीकरण कहते हैं। अगर इनके बारे में थोड़ा सा पिछली क्लास में, जैसे हम लोग स्कूल में, कोचिंग में, अन्य संस्थान में कहीं पर भी पढ़े होंगे, तो इस केमिकल रिएक्शन और इक्वेशन के बारे में थोड़ा सा देखे होंगे। कैसे कोई रिएक्शन ऐसे लिखा हो गया, एच सी एल लिखा है प्लस एन ए ओ एच लिखा है, ये मिला करके कुछ बन रहा है, ठीक, यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड और सोडियम हाइड्रोक्साइड मिला करके कोई हमारा प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो रहा है, इस टाइप्स के रिएक्शन के बारे में। तो इसमें क्या पढ़ते हैं, केमिकल रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण। किसी भी, किसी भी अभिक्रिया को हम उसके नाम के फॉर्म में यदि हम लिखते हैं और उस नाम के फॉर्म को हम सिंबल के फॉर्म में जब हम रिप्रेजेंट करते हैं तो वहाँ से हमारा रासायनिक अभिक्रिया और समीकरण के बारे में जानते हैं। इसको जब चैप्टर डिस्कस करेंगे तो इसके बारे में अच्छे से पढ़ते हैं। अभी थोड़ा सा overview है। एसिड बेस साल्ट के बारे में, एसिड बेस साल्ट के बारे में क्या पढ़ते हैं, पिछले क्लास में पढ़ते होंगे कि जैसे एसिड होती है, एसिड क्या है, अम्ल जो होते हैं खट्टा होता है, स्वाद के बेसिस पे पढ़ते हैं। क्षार जो पढ़ते हैं कड़वे होते हैं, और साल्ट, साल्ट तो नमक है ही है, साल्ट।
फिर अगले टॉपिक पे आते हैं कि धातु अधातु के बारे में, metal and non metals. Class ninth में पढ़े होंगे धातु अधातु के बारे में। जैसे कुछ धातुएँ जिसमें इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है, जिसमें विद्युत करंट, विद्युत धारा प्रवाहित होती है, और कुछ में विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। दो चीज़ें देखते हैं, तो एक मेटल के टर्म में है, एक नॉन मेटल के टर्म में, जैसे लोहा हो गया और लकड़ी हो गई। कार्बन और यौगिक, कार्बन और यौगिक के बारे में थोड़ा सा देखेंगे, ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसके बेसिस पे हम आईयूपैक नेमिंग वगैरह सब कुछ यहाँ पर देखते हैं। कार्बनिक यौगिक, जो हमारे पास एक पीरियाडिक टेबल है जिसे हम आवर्त सारणी कहते हैं। इस आवर्त सारणी में, इस आवर्त सारणी में, आवर्त सारणी देखोगे किताब में कुछ इस तरह से बनाया गया होगा। ये यहाँ पर एस ब्लॉक के बारे में लिखा होगा, यहाँ पर पी ब्लॉक के बारे में लिखा होगा, यहाँ पर डी ब्लॉक के बारे में लिखा होगा, एक नीचे छोटा सा ऐसे बनाया होगा जहाँ पे एफ ब्लॉक के बारे में लिखा होगा। ये इस एफ में एक लेंथेनाइड सीरीज़ है, एक्टिनाइड सीरीज़ है, यहाँ पर एस ब्लॉक हो गया, यहाँ पर पी ब्लॉक हो गए, और यहाँ पर ये डी ब्लॉक इस टर्म में हो गया। यहाँ से कार्बन कंपाउंड, हमें सिर्फ और सिर्फ कार्बन के यौगिक को यहाँ पर इस चैप्टर में सिर्फ और सिर्फ कार्बन तथा कार्बन से जो बनने वाले यौगिक हैं सिर्फ इन्हीं का स्टडी करना है। हमारे पास रसायन में दो होते हैं, एक हमारा कार्बनिक रसायन होता है और एक अकार्बनिक रसायन होता है, एक कार्बनिक और एक अकार्बनिक। तो जो कार्बन से बने हुए यौगिक हैं या कार्बन की chemistry है, इनको हम कार्बनिक के अंतर्गत रखते हैं, इसीलिए इनका नाम है कार्बनिक यौगिक। इस कार्बन को छोड़कर जितने भी, इस कार्बन को छोड़कर जितने भी एलिमेंट हैं इस टेबल में, इन सभी को हम अकार्बनिक की ब्रांच में रखते हैं। तो यहाँ से हम अकार्बनिक के बारे में पढ़ेंगे। तो यहाँ हमें कार्बनिक यौगिक है, यानी सिर्फ और सिर्फ कार्बन और उस कार्बन से रिलेटेड chemistry के बारे में पढ़ना है। तो ये हो गया चारों चैप्टर के थोड़ा-थोड़ा इनके बारे में।